राम राम किसान भाइयों, आज आपके लिए लेकर आए हैं जो हम एस फोर आलू की हाइब्रिड वैरायटी जालंधर से लेकर आए थे, वो आज बुवाई के लिए तैयार है। और आप देख रहे हैं कितनी सुंदर आँखें उकर के आई हुई हैं इन आलूओं में, और ये इस पैड वाली मशीन के माध्यम से बीज की जाएगी। तो किसान भाइयों, हमारा मकसद ये है जो भी आपको जानकारी दी जाए वो सही और एक सटीक जानकारी हो, जिससे आपको सीधा सीधा फ़ायदा हो सके। इसीलिए हम आप तक ये जानकारियाँ पहुंचाते हैं। लेकिन उसके बाद भी किसान भाइयों, आप किसी भी बात पे अपने विवेक से विचार करने के बाद में कोई डिसीज़न लें। तो ये जो वैरायटी हम लेकर आए थे पंजाब जालंधर से, जिनकी लोकेशन हमने पिछले वीडियो में बताई थी और इस वीडियो में एक बार फिर बता देते हैं, जो मिट्ठेपुर चौक के पास में काद्यान गांव है, वहाँ पर इनकी असली जो सांगा हैं, उनकी जो फर्म है वहाँ पर है। होता क्या है, कई बार किसान भाई जाते हैं और अनजाने में किसी और के द्वारा ठग लिए जाते हैं, जिससे किसान भाइयों को अच्छा अनुभव नहीं रहता। तो किसान भाइयों, ये आप देख रहे हैं, ये फ़ोन नंबर भी आ रहा है। कई लोगों का रिक्वायरमेंट थी कि हमें फ़ोन नंबर उपलब्ध हो जाए। ये आप देख रहे हैं, इसमें फ़ोन नंबर आया हुआ है, जिससे आप संपर्क कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, थोड़ी सी जानकारी और इस वीडियो में हम आपको ये देना चाहते हैं। वहाँ पर दो सांगा हैं, एक छोटे सांगा, एक बड़े सांगा। तो जो बीज छोटे सांगा के पास में मिलता है वो बड़े सांगा के पास नहीं मिलता, जो बड़े सांगा के पास मिलता है वो छोटे सांगा के पास नहीं मिलता। तो आप जब भी वहाँ जाएँ, फ़ोन नंबर से कुछ अधिक लाभ तो होगा नहीं, तो आप जब भी वहाँ जाएँ पहले टाइम से पहुँचें और वहाँ पर जानकारी करें, उसके बाद में बीज लें या ना लें वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। और अगर जाएँ कभी भी बीज लेना हो तो इन दोनों के अलावा किसी और से बीज ना लें, जो अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको नुकसान होगा। और हम नहीं चाहते कि किसी भी किसान भाई को नुकसान हो। वैसे भी आज के दौर में खेती वास्तव में एक घाटे का सौदा साबित हो रही है और उसमें अगर कोई गलत चीज़ और मिल जाए उसमें तो काफ़ी नुकसान होता है। ये एस फोर आलू का बीज लेकर आए थे वहाँ सर, जो स्पेशल फोर के नाम से जानी जाती है। और आप ये देख रहे हैं कितना सुंदर, ये पाँच दिन लगभग खुला हुआ बाहर पड़ा था, उसके बाद में आज इसकी बीजाई हो रही है। तो ये देख सकते हैं आप कितना सुंदर। और यही लगभग एक अच्छे बीज की जो निशानियां हैं या पहचान है, आप यही इसी तरह से अंदाज़ा कर सकते हैं कि उसकी आंखें बहुत सुंदर अंकुर के आती हैं। ये देखिए सारे दाने एक साथ, एक से एक अच्छा दाना है। तो ये और किसान भाइयों, हम जो भी जानकारी आप तक पहुंचाते हैं, हम पहले देखभाल के सोच विचार करके और इस्तेमाल करने के बाद ही कोई अनुभव ही शेयर करते हैं आपके पास। ऐसी अनाप शनाप कोई भी जानकारी हम आप तक नहीं पहुंचाते हैं। तो धन्यवाद किसान भाइयों। और आलू से संबंधित किसी भी जानकारी के लिए एक महीसू जानकारी के लिए आप कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।